हर हर महादेव आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है कैसी है आप सब मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्त और सुरक्षित होंगे धर्श को पूजनिय पंडिची ने अपनी शिव महापुरान कथा में एक विशेश उपाय का वर्णन किया है जिसे आपको सुम से संबंदित तो कहीं नौकरी से संबंदित व्यापार से संबंदित घर में कलेश है एक दूसरे से बंती नहीं है ऐसी परिस्थिती में आप इस उपाय को अवश्य करिएगा लेकिन उससे पहले यदि आप मेरी चैनल पर नए हैं और मेरी आवास को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को तुरंथी सब्सक्राइब कर लीजे, बेल आइकन को प्रेस करके आल पर क्लिक कर दीजे आपको क्या करना है, आपको एक छोटा सा सरल सा उपाय करना है मात्र आप एक लोटा जल ले ले सबसे पहले एक लोटा जल में आपको क्या करना है पांच पीपल के पत्ते लेने हैं ध्यान रखेगा कि साफ पीपल के पत्ते ले कोमल ले आपको तूटे हुए मिल जाते हैं तो वह भी ले सकते हैं आप अनिता आप तोड़ ले, पाँच पीपल के पत्ते ले ले, थोड़ी सी साथ में काली तिल ले ले, आपको स्क्रीन पर नजर आ रही होगी, काली तिली, काली तिली आप ले ले, काली तिल ले ले थोड़ी सी और उसके बाद आपको क्या लेना है, आपको लेना है हल्दी की गाट, जो पांच पीपल के पत्ते थोड़ी सी काली तिल और साथ में छोटा सा तुकड़ा हल्दी की गाठ का अब आपको क्या करना है आपको एक लोटा जल लेना है उस लोटे में आपको पांच पीपल के पत्ते डालने हैं काली तिल डालनी है और साथ में हल्दी की गाठ डालनी है और शिवलिंग पर यह जल अर्पित कर दें, काली तिल और जो हल्दी की काट डाली है वो तो आप चड़ा दें और उसके बाद जो पीपल के पत्ते हैं, पीपल के पत्ते ले ले और वही जल जो आपने कलेश के चड़ाया, वही जल के छीटे अपने उपर ले ले ले, आप 500 उमबार इस उपाय को अवश्य करिए, आपको 500 उमबार में ही लाप दिखने लगेगा, बाबा आपकी नईया को पार लगा देंगे, आपके काम बनने लगेंगे, आपके किसमत के सितारे चमकने लगेंगे, धीरे धीरे आपकी परिस्तिती सुधरने लग जाएगी, पैसों भी भी किसी चीज की कमी नहीं होगी, श्री शिवाय नमस्तु भ्यम दर्शिकों, आपको वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तु भ्यम लिखकर मुझे अवश्य बताईएगा, चैनल पर पहली बार आये हैं, त चैनल को तुरह दर सब्सक्राइब कर लिजे, धन्यवादा